काल्यवन ने नारद मुनी से भगवान कृष्ण का वर्णन सुन रखा था और जब कृष्ण मतुरा नगरी से बहार आये तो काल्यवन ने पैचान लिया उनको काल्यवन ने कृष्ण का दर्शन चतुर भुज रूप में किया शंक चक्र गदा पद्म धारण किये हुए और कृष्ण वहां से धीरे धीरे पैदल जा रहे थे काल्यवन ने अच्छा मोका देखा कृष्ण को निशस्त्र देख करके और काल्यवन कृष्ण का पीछा करने लगे दोड़ने लगे लेकिन काल्यवन जितना प्रयास किये वह कृष्ण के निकट नहीं पहुँच पाए शास्त्र में कहा गया है कि बिना शुद्ध हुए कलमश रहित हुए कोई भी व्यक्ति कृष्ण को नहीं पहुँच सकता तो इसी कारण से काल्यवन हाला कि कोशिश कर रहे थे फिर भी कृष्ण तक नहीं पहुँच पाए चलते चलते कृष्ण एक गुफा में प्रविष्ठ हुए काल्यवन ने बहुत सारे अप्शब्द दिये कृष्ण को कायर बोल करके उस गुफा में कृष्ण को ढूणने गए उस गुफा में घोर अंधेरा था और काल यवन ने एक कोने में देखा था कि एक व्यक्ति चादर ओड़े हुए सोये हुए हैं और उनने ये सोचा कि निश्चित कृष्ण ही आपे छिपे हुए हैं और सोने का ढूंग कर रहे हैं तो उस व्यक्ति के पास जाके जोड से एक लात मारते हैं और वे जो भी सो रहे थे उस लात के कारण उठे और अपने सिर से उस चादर को हटाई और अपने आखें जैसे खोले तो कालियवन जल के भश्म हो गया कालियवन ने जिस व्यक्ति को लात मारा व्यवास्तव में कृष्ण नहीं थे बलकि कृष्ण के एक महान भक्त राजा मुझकुंद थे काल यवन के जलने के बाद भगवान कृष्ण ने मुचकुंद को चतुर भुज रूप में विश्णु रूप में दर्शन दिया राजा मुचकुंद इक्षवाकू वन्षज का एक महान राजा था जिस वन्ष में भगवान राम चंद्र भी जनम लिये थे मुचकुंद के पिता का नाम था मांधाता और मुचकुंद इतने शक्तिशाली और पुर्णिवान राजा थे कि देवताओं ने उनकी सायता मांगी थी असुरों के खिलाफ युद्ध करने के समय देवताओं का युद्ध समाप्त होने पर देवता लोग अतिप्रसन हुए थे और देवताओं के सैन्य अध्यक्ष कार्तिकिये ने राजा मुझकुंद को एक वर्दान दिया आप जो चाहो हमसे मांग सकते हो तो राजा मुझकुंद ने यहे वर्दान मांगा कि मैं कई सालों से आपके लिए युद्ध कर रहा हूँ और इस प्रयास में मैं बहुत ठक गया हूँ मुझे बहुत नीन्दारी है और मैं चाहताओं की बेरोक टोक अपनी नीन्द पूरी कर सकूँ मुझे यह वर्दान दीजिए कि इस नीन्द से मुझे जो भी समय से पहले उठाएगा उसको मुझे जलाने का शक्ती दीजिए उसे देखने मात्र से मैं भस्म कर सकूँ यह वर्दान दीजिए मुझे तो देवताएं अतिप्रसन होके राजा मुझकुंद को यह वर्दान दिए और उसके पस्चात राजा मुझकुंद इस गुफा में आके अपने नीन्द पूरी करने के लिए सो गए क्रिश्न का उज्ज्वल सुन्दर रूप देख करके राजा मुझकुंद को लगा कि शायद यह कोई देवता हो यह शायद यह स्वयम भगवान विश्णु ही हो जो कि मुझसे प्रसन होके दर्शन दे रहे हैं राजा मुझकुंद ने कृष्ण से परिचय मांगा लेकिन मांगते समय उन्हें उचित लगा कि बिना अपना परिचय दिये मैं किसी और महान विक्ती का परिचय कैसे मांग सकता हूँ तो इसलिए विस्तार से राजा मुझकुंद ने अपना वन्शच और अपने कारियों का परिचय बताया कृष्ण को सब बताने के बाद विनम्रता से राजा मुझकुंद ने कृष्ण से उनका परिचे मांगा और भगवान कृष्ण बोले कि मेरे बारे में तो अनन्त काल समय तक अनन्त देव बखान कर रहे हैं लेकिन फिर भी समाप नहीं कर पाए तो मैं भी अपना पूरा परिचे नहीं दे पाऊंगा लेकिन इतना आप जानिये कि मैं साक्षात परब्रम कृष्ण हूँ जो कि इस धर्ती पे देवताओं के प्रातना ये कारण अविर्भाव हुआ हूँ और इस धर्ती के बहार को दूर करने के लिए आया हूँ पिछले जनम में तुम मेरे महान भक्त थे और तुम से प्रसन होके अब मैं तुम्हें दर्शन दे रहा हूँ तुम मेरे से जो भी इच्छा करते हो एक वर्दान मांग सकते हो राजा मुझकुंद बहुत प्रसन हुए और भगवान का बहुत गुनगान किया अलग-अलग स्तुतियों के माध्यम से उसके बाद राजा मुझकुंद भगवान से प्रार्तना करते हैं कि अगर आप कुछ देना चाहें तो मुझे जन्मत जन्मांतर आप अपने चर्णों की सेवा भक्ती दीजिए मेरे को मैं जानता हूँ कि आप मेरी सारी इच्छाएं पूरी कर सकते हैं यहां तक की मुक्ती की इच्छा को लेकिन कौन मूर्ख है जो आपको प्रसंद करने के बाद ऐसा कोई वर्दान मांगे जिससे स्वयम वे बंदन में बंद जाए इसके पस्चाद भगवान कृष्ण भहुत प्रसंद हुए और उनसे बोले कि मैं तुमारे इस भावना से बहुत प्रसंद हूँ मैंने तुमें कोई भी वर्दान मांगने को बोला था लेकिन तुमने इसका गलत लाब नहीं उठाया तुमने मेरे से कोई भहुतिक इच्छा नहीं मांगी और इस कारण मैं समझता हूँ कि अभी तुमारी सारी भहुतिक कलमश दूर हो चुकी है तुमारा मन मेरे चरणों में दृरता से लग गया है और इसलिए भहुतिक संसार का कोई भी इच्छा तुमें सता नहीं रहा इसलिए मैं तुमको एक विशेश वर्दान देता हूँ कि तुम हमेशा मेरे बारे में चिल्तन कर पाओगे इस प्रकार से इस भहुतिक जगत में आसानी से तुम विचरन कर पाओगे और कोई भहुतिक प्रभाव नहीं पड़ेगा तुमें चौकी इस जीवन में तुम एक शत्रियत है इसलिए तुमने कहीं सारे अपराद और पाप किये हैं दूसरे जानवरों के प्रती हिंसा के रूप में और अपने राज्यभार के कारियों में दूसरों को मारने के कारण इन सभी पापों से मुक्त होने के लिए तुम तीवरता से मेरे भक्ति योग का भ्यास करो और अपने मन को मेरे में केंद्रित करो बहुत ही जल्दी तुम इन सभी पाप फलों से मुक्त हो जाओगे और अगले जनम में एक बहुत उच्च कोटी वैशन अव ब्रहमन के घर में जनम लोगे उस जीवन में तुमारा एकमात्र कार्य होगा मेरी दिव्य प्रेमा भक्ति करना और उसके बाद निश्चित तुम मेरे धाम वैकुंट धाम को लोड़ जाओगे यह सुनकर राजा मुचकुंद बहुत प्रसंद हुए और भगवान कृष्ण का परिक्रमा किया उस गुफा में उसके बाद गुफा से बहार आये और मुचकुंद ने देखा कि सारे पेड और मनुष्य बहुत छोटे हो चुके हैं वहतुरन समझ गए कि यह ब्रहमा जी का 28वा मनवंतर है जिसमें भगवान कृष्ण का अवतार होता है और समय का परिवर्तन देख करके वैशीग रही हिमाले की और गए और वहाँ पर बद्रिक आश्रम बद्रिनाथ जहां पर नर नारायन रिशी तपस्या करते हैं उदर जाके अपना शेष जीवन भगवान के भक्ति में और तपस्या में बिताए इस घटना के पस्चात भगवान कृष्ण वापस मधुरा नगरी आए कालियवन के सेना से युद्ध करके उन सभी को मार दिया तपस्चात रण भुमी से सारा सोना धन और जितने भी कीमती वस्तु थे उन सभी को रथों पे लाद करके राजा उक्रिसेन के सामने प्रस्तुत किये राजा जरासंद भी आकरमन के लिए तयार थे और इसके कुछ समय बाद ही अपने 23 अक्षोयनी सेना के साथ मथुरा पे आकरमन किये भगवान कृष्ण ने विचार किया कि इतने सारे युद्ध से यदिवन्ची सेना याकुल हो गई है और अधिक मार काट को रोकने के लिए भगवान कृष्ण ने एक नया तरकीब सोचा कृष्ण और बलराम बिना सेना के मथुरा नगरी से भार आये और भागने लगे इस लीला के कारण भगवान का एक और नाम है रंचोड रंचोड कृष्ण रंचोडने की नीटी भगवान ने कई कारणों से ली एक तो यही कारण था कि मथुरा के निवासियों को और यदुवंची सेना को कश्ट ना हो और इसके लावा एक और जरुरी कार्य था वै था रुकमिनी का हरंड करके उनसे विवा करना इसके लिए समय बचाना चाते थे इसलिए क्रिश्ण और बलराम रन छोड़ के भागने लगे और भागते भागते एक बहुत उचे परवत पे चड़ गए जिसका नाम था प्रवर्शन इस परवत पर लगातार वारिश होती थी और यह बहुत उची परवत थी जब जरासंद ने देखा कि क्रिश्ण बलराम इस परवत के उपर चड़ गए है तो चारो तरफ से परवत को घेरे और अपने सेना के साथ कृष्ण बलराम को ढूनने का प्रयास किया लेकिन जब क्रिश्ण और बलराम नहीं मिले तो पहाड को चारव ओर से लकड़ी से घेर करके आग लगाया और पूरा पहाड जलने लगा यह सोचके कि क्रिश्ण और बलराम पहाड के उपर हैं और वे अगनी में भस्म हो जाएंगे जरासंद प्रसंद हो गए और वापस अपने राज्य मगद को लोट गए इस बीच में क्रिश्ण और बलराम उस प्रवर्शन परवत के चोटी से चलांग लगाये और बहुत उचाई से नीचे आके सुरक्षित जमीन पे लोट गए क्रिश्ण और बलराम वापस द्वार का नगरी आये और वहाँ पर बलराम जी का विवा राजा रेवत के बेटी रेवती से किया गया इसके पस्चाथ क्रिश्ण ने भी विवा किया रुकमिनी के साथ जो की राजा भिश्मक के पुत्री हैं राजा भिषमक के 5 पुत्र और एक फुत्री थी राजा भिषमक के साथ सबी नगर निवासियों ने चित समझा कि रुकमिणी का विवा कृष्ण से होना सर्वोत कृष्ट होगा लेकिन रुक्मिनी का सबसे बड़ा भाई जिसका नाम था रुक्मी वह कृष्ण को पसंद नहीं करता था रुक्मी चाहते थे कि रुक्मिनी का शादी उनके मित्र शिशुपाल से हो और जिद करके शिशुपाल से रुक्मिनी का विवा तैक कराया इस विवा से रुकमिनी बिल्कुल भी प्रसन नहीं थी और उन्होंने आपात कालीन स्तिती को सुलजाने के लिए एक तरकीब सोचा रुकमिनी ने एक प्रेम पत्र लिखा और एक ब्राह्मन के हाथ भगवान कृष्ण को पहुँचाने का प्रयास किया भगवान कृष्ण ने उस ब्राह्मन का आदर सतकार के साथ स्वागत किया और उन्हों ब्राह्मन को अपने ही सिंगासन पर बठाए उनके चरण धोए और उनको हर प्रकार के वस्तू प्रदान किये स्वागत किये उनका उसके बाद ब्रामर्ण ने सनान किया और बहुत ही अच्छे महल में विश्राम का आयोजन कराया गया ब्रामर्ण के विश्राम करते समय भगवान कृष्ण आये और बहुत विनम्रता से ब्रामर्ण के चर्णों को अपने गोद में रखे और उनको दबाने लगे क्रिश्न बोले मेरे प्रिय ब्रामन उमीद है कि धर्म पालन करते समय आपका मन शान्त और सुखी है क्या आपके राजी में सब कुछ कुशल मंगल है क्या वहां का प्रजा सुखी है प्रजा के सुखी होने से वहां के राजा के बारे में पता चलता है कि वह कितने पुन्यवान है और कितने दक्ष है यह सब कूछने के बाद ब्रामणने सारी घटना बताई और रुकमीनी का प्रेम पत्र भगवान कृष्ण को दिया उस पत्र में रुकमीनी ने लिखा है कि हे कृष्णत आपके बारे में कोई भी सुन ले तो वे सबी भोतिक इच्छाओं से मुक्त हो जाते हैं और आपको सदे याद करते हैं मैंने भी आपके बारे में सुना है नारद मुनी से और अब मैं केवल आपकी ही सेवा करना चाहती हूँ आप सोच सकते हैं कि मैं कितना निरलजु हूँ और मैं सती नहीं हूँ जो कि इस प्रकार एक प्रेम पत्र लिखे लेकिन आपको जानना चाहिए आपसे सुन्दर इस जगत में और कोई नहीं है और सभी स्त्रिया निश्चित आपसे आकरशित होंगी यहां तक कि देवी लक्षमी भी आपसे आकरशित हैं और सदा आपके छाती पे निवास करते हैं कृपया मुझे आप अफरंट करके अपना दासी बनाएं इससे पहले की मेरे हाथ आयोग्य व्यक्ति शिशुपाल जैसे व्यक्तियों को दिया जाए जो वस्तू राजा का है यदि सियार उसको चोरी करके ले जाए तो यह तो बहुती अपमानिय कारी होगा जब मैं दुर्गा देवी के मंदर जाऊंगी पूजा करने उस समय आप मेरा अफरंट कर सकते हैं उस समय कम से कम हिंसा होगी और सभी के लिए लाव होगा मैं आपको सभी देवताओं से सर्वोच्च मानती हूँ यहां तक की महादेव से भी महान मानती हूँ और यदि मेरा ये प्रस्तावना आपको स्विकार ना हो मैं ये जनम तपस्या और भजन करने में बिता दूंगी और जन्मानतर इस प्रकार से लगी रहूंगी जब तक आप मेरे से प्रसन्व ना हो और मुझे स्विकार ना करे आपके अलावा मैं और किसी को नहीं जानती जब भगवान कृष्ण ने ये पत्र पड़ा तो ब्रामन को धन्यवाद दिये और बोले कि मेरे मन में भी यही बात चल रही थी कि मैं रुक्मिनी का विवा करूँ और ये जानके कि रुक्मिनी भी मेरे को विवा करना चाती है आप तो मैं और भी प्रसन हूँ आप बताईए क्या करना है अभी ब्रामन ने बताया आप जो भी करना चाहें जल्दी कीजिए क्योंकि परसों ही रुक्मिनी का शादी तैय है भगवान कृष्ण उताबले हुए और तुरंथी तारुप को बुलाए और अपने रत को सज्ज किया वह दिव्य रत में चार दिव्य घोडे हैं जो बहुत तेजी से भाग सकते थे और उसी रात को ब्रामण को अपने रत में बठाके भगवान कृष्ण राजा भिश्मत के राज जिधानी कुंडिनपूर जाने के प्रस्तित हुए वहरात इतना तेजी से चला कि बारा घंटे में सोला सो किलोमेटर तै होगे द्वारका से कुंडिनपूर पहुँचे नगर सुसजित था और विवा समारों के लिए योग के तयारियां की जा चुकी थी धूला की ओर से शिशुपाल के पिताजी दमगोश आये थे और शिशुपाल अपने दोस्तों को भी लेके आये थे जैसे कि दंतवक्र, जरासंद और पौन रक सभी को ये बात याद थी कि रुकमिनी का विवा कृष्ण से भी तै किया जा रहा था लेकिन रुकमी के बोलने से अंत में रुकमिनी का विवा शिशुपाल से तै हुआ है तो इस कारण से शायद कृष्ण इस विवा को रोकने के लिए आ सकते हैं तो इसलिए अपने मित्रों को और अपने सेना को लेके शिशुपाल तयार थे कुछ समय बाद बलराम जी को पता चला इक कृष्ण बिना बताए अकेले एक ब्रामरन के साथ रुकमिनी को अफ़रन करने गए है इसलिए कृष्ण का हाथ बटाने के लिए बलराम जी ने यदुवंची सेना तयार किया और वे भी पीछे-पीछे कुंडिनपूर आ पहुंचे यहाँ पर रुकमिनी को बड़ी बैचेनी हो रही थी कि अभी तक वे ब्रामन वापस नहीं आए और भगवान कृष्ण का कोई खबर नहीं है क्या कृष्ण मेरे विवा के इस प्रस्तावना को ठुकरा दिया या शायद मैंने देवताओं की पूजा ठीक से नहीं किया और वे मेरे से रुष्ट है इस प्रकार से विचार करते करते रुकमिनी लाचार होके रोने लगी फिर अचानक से उनके शरीर के बाएं अंग फड़कने लगे जो कि एक शुब चिन है स्त्री के लिए पूरुष के लिए शुब चिन है शरीर के दाया अंग फड़कने और उसी समय रुकमिनी ने देखा कि वे ब्रामन वापस आ गए है रुकमिनी ने ब्रामन का स्वागत किया और पूछा कि शीग्र बताईए क्या खबर है तो ब्रामन ने बताया जैसे आपकी इच्छा थी वैसे भगवान कृष्ण ने भी आपका प्रस्तावना स्विकार किया है और वे यहाँ पर उबस्तित है रुकमिनी इतनी प्रसंद हो गई कि उन्होंने ब्रामन को प्रणाम किया और उनको दिल से धन्यवाद किया उसके बाद निश्चिन तो हो करके वैं इंतजार करती रही क्रिश्ण कब मेरे को यहाँ से लेके जाएंगे राजा बिश्मक को जब पता चला कि क्रिश्ण और बलराम भी आये हैं तो उन्होंने उनको ठहराया बहुत सुंदर कमरे में एक बागान के बीच में और उनका स्वागत किया उनका आदर सतकार किया साथ में कुंडिनपूर के सारे निवासी भी क्रिश्ण बलराम को देखने आये प्रेम पूर्वक उन्होंने बोला काश आपका शादी रुकमिनी से हो हमें यही मंजूर है अगले दिन जब रुकमिनी दुर्गा मंदिर को प्रस्थान कर रही थी तो वे अपने मा, सहेलिया और ब्रहमनियों से गिरी हुई थी साथ में कुछ सैनिक भी थे उनके रक्षा के लिए और उन्होंने बहुत सावधानी से दुर्गा देवी का सही सही उपासना किया और उनसे यही वर्दान मांगा अगर आप मेरे पूजा से प्रसन्न हो तो कृष्ण ही मेरा पती बने पूजा समाप्त करने के बाद जब रुकमिनी बहार आई मंदिर से आये हुए सबी राजकुमार वहाँ पर खड़े थे और रुकमिनी का सौंदर ये देखके कई राजकुमार मोर्चित हो गए कुछ घोड़ों से गिरे, कुछ अपने हाथियों से नीचे गिरे और कुछ केवल देखते ही रह गए रुकमिनी के सुनदर सोरुप को यहांकते हुए राजकुमार के मध्यों में कृष्ण को पहचान लिया हाला कि ये पहली बार कृष्ण को देख रही थी लेकिन कृष्ण का विवरंट सुनने से ही कृष्ण से प्रेम हो गया था और देखते ही पहचान गई कृष्ण ने भी पिना देरी से आगे आके रुकमिनी को अपने रत में बठा के दीरे से वहां से जाने लगी तब तक बाकी राजकुमार समझनी पाये क्या हो रहा है राजा जरासंद ने आवाज उठाई कृष्ण को रोको और रुकमिनी को वापस लेके आओ सभी राजाएं और राजकुमार को चेतना आई और वे तुरंत कृष्ण का पीछा करने का तयारी करने लगे इस बीच में बलराम जी नाराइनी सेना को लेके उनका मार्ग रोक दिये अब घमासा न्युद प्रारंब हुआ दोनों सेनाएं आपस में लड़ने लगी और कई सारे सैने गोड़े, हाथियां कटने लगे, खून बहने लगा और भहत घमासा न्युद हुआ धीरे धीरे बलराम जी विजय होने लगे और शिशुपाल की सेना कमजोर होती गई सभी राजाओं ने उचित माना बिना कारण से अपना सेना खोने के कोई लाब नहीं है इसलिए शिशुपाल को आगे किया कि तुम ही कृष्ण से लड़ो और अपने होने वाले पत्नी को बचा के लेके आओ शिशुपाल अपने सेना को लेके कृष्ण का पीछा किये लेकिन वे भी परास्त हो गए और इस प्रकार से युद्ध समाप्त हो गया बाकी राजकुमारों ने शिशुपाल को शांतना दिया कि भागे के अनुसार कभी कभी कुछ होता है लेकिन चिंता मत करो उमीद रखतें कि आगे सब कुछ ठीक होगा सब कुछ हो जाने के बाद रुक्मिनी का भाई रुक्मी बहुत ही क्रोधित हुआ और सब का धिकार किया तुम लोग सब मिलके मेरे बहन को बचा के नहीं ला सके धिकार है तुम सब पर मैं खुद जाओंगा और अपने बहन रुक्मिनी को वापस लेके आओंगा और यदि मैं ऐसा करने में असफल रहा तो मैं अपना चेहरा यहां दुवारा नहीं दिखाऊंगा कभी यह मेरा वादा है ऐसे बोलते हुए कृष्ण का पीछा करने लगे बड़ी सेना को लेकर के कुछी दूरी पर रुक्मी कृष्ण तक पहुँचे और कृष्ण को ललकारने लगे कि रुको कायर मेरे भेन को चोरी करके कहा जा रहे हो जरा मुड के एक बार मेरे से युद्धोत करो और तीन तीर चलाए कृष्ण को उपर कृष्ण ने अपना रत रोका और रुक्मी से लड़ना प्रारम किया बहुत ही आसानी से रुक्मी को हराया रुक्मी को बंदी बना लिया इतने में रुक्मीनी को बहुत दुख हुआ और अपने भाई के प्रेम के कारण रोने लगी कृष्ण से प्रारतना करने लगी कि कृपय आयने मत मारिये इन्हे जोड़ दीजिये रुक्मीनी का हाल देखकर के कृष्ण ने रुक्मी को अपमानित करके छोड़ने का उपाय सोच लिया और अपमानित करने के लिए रुक्मी के बाल अनेक जगे से काट दिये और कुछ-कुछ जगे बाल छोड़ दिये ये देख करके बलराम जी समझ गए कि रुक्मीनी बहुत ही दुखी है और रुक्मीनी को शांतना देने के लिए कृष्ण को डांटने लगे कोई भला अपने साले के साथ इस प्रकार कैसे बरताव कर सकता है कृष्ण तुमने बहुत गलत किया है चाहे कुछ भी हो रुक्मी आपके परिवार जन है आपको ऐसे नहीं करना चाहिए था दूसरी और से रुक्मीनी को समझाने लगे अपने भाई से बहुत प्रेम करते हो लेकिन तुमारा भाई धूरत है और वहत कृष्ण के मार्ग में अर्चन बन रहा है इसलिए कृष्ण का ये तंड देना उचित था इस प्रकार से दोनों को शांतना दे करके कृष्ण और रुक्मीनी को द्वार का क्यों भेज दे है राजा रुक्मी इस प्रकार से अपमानित होकर वापस अपना घर नहीं लोटा बलकि भोचकट नाम स्थान में अपना निवास चुना और वहीं पर पूरा जीवन बिता लिया द्वार का नगरी लोटकर कृष्ण ने रुक्मीनी से निया मनुसार विवा किया और कृष्ण को द्वार का नगरी का राजा खोशित कर दिया गया उस विवा में अनेक महान लोग आए हुए थे जैसे की कुरू परिवार के जितने महान सदस्य थे और राजा भीश्मक भी आये थे राजा भीश्मक थोड़े नाराज थे कि उनकी बेटी अफरित हुई है और उनको बेटे को इस प्रकार से हरा दिया गया था लेकिन बलराम जी ने और बाकी रिशियों ने काफी समझाया राजा भिश्मक को और उसके बाद वे इस विवा को मान लिये और वहां पे उपस्तित भी हुए पद्म पुराण में उलेक है कि कृष्ण और रुक्मिनी के विवा में नंद महाराज और जितने ग्वाले थे वह सब भी आये और सम्मिलित हुए इस विवा के बाद सारे द्वार का वासी बहुत प्रसन्न थे मानो लक्ष्मी और नारायन एक साथ इकत्र होके द्वार का नगरी में निवास कर रहे हैं